नेतर हाट फील्ड फाइरिंग रेंज को रत करने की मांग को लेकर 21 अप्रेल से लोग पैदल मार्च निकाल कर राज राजभवन के समीत पहुँचे हैं महा महीन राजेपाल से मिलने के लिए और जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं काफी संख्या में लोग आ रही हैं और उनका पैर धो के स्वागत भी किया जा रहा है तो जैसा कि आप मेरे स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यहां पर काफी संख्या में लोग मौजूद हैं अपना पारम पर एक गाना गा रहे है और आए हम कुछ लोगों से बात भी करेंगे और जानेंगे कि वो किस विशे पर धरना पर बैठे हुए हैं आज राजभवन के समीब धरना दे रहे हैं काफी लोग जो चाता ले करके खड़े हैं कहीं पर बाठे हैं जंडा ले करके लोग आ रहे हैं काफी संख्या में लोग आप ही रहे हैं और काफी लोग यहां पर मौजूद हैं जो बैठे हुए हैं आए कुछ लोगों से बात करते हैं और जानते हैं किस चीज को लेकर करके आज आप धरना प्रदर्शन करते हैं यह देखिए यह नेतरहाड फिलिंग फैरिंग रेंज इसका बिरोद में आज का बिस्तार होने वाला है इसको रद करना होगा क्योंकि यह मामला 1956 का है जो बिहार सरकार ने अधिसुचना जारी करके यह आउधी का बिस्तार किया था और सैने अभ्यास 1963 से लेकर 1993 तक सैने अभ्यास होता चला गया और वहां जोड़दार बेर्द हुआ हैं यतने भी आद कितने दिन तक यह धर्णा प्रदार्शन चलिए यह पैदल मार्श अपका किस अपील को निकला था आज यहां पर समापन हो जाएगा महम से मिलने के बाद हम रोद करेंगे जानकारी देंगे कि हम लोग क्यों प्रोद कर रहे हैं और सरकार अगर रद नहीं करती है तो यह ल लगता आए कि के शोच रहे है यह अनियसा सेनिया भ्यास बंद नहीं करती हां अधी का विस्तार हो रहा है अज अधी का विस्तार 22 में खतम होने को है मैं में और 21-21 इंबारा मैं तक यह विस्तार नहीं होता है तो सोता सब्दों माना जाएगा लेकिन हम लोग चाहते हैं कि कि लोग चाहते हैं कि अवधी का विस्तार ना कितना गाउं प्राभावन देखे इस अब ऐसा समझे यह वहां तीन बिधान साबा छेतर जो गुंड़ा बिधान साबा छेतर बिसेंबूर बिधान साबा छेतर मनीका बिधान साबा छेतर से सटा हुआ बोडर अरिया है करीब 245 किस चीज को लेकर के आज आप धरनाप हम लोग का बाब दादा से रखल हम लोग का जगा जमीन चिना जा रहा है और उसी सोच में हम लोग को 200 किलो मीटर से हम लोग नेतरहाट से हम लोग पैदल चल के आए हैं और आज हम लोग का बाब दादा का जंगल जाड पूरा हम लोग का बेवस्ता बनाया हुआ सब हम लोग का उजड़ जा रहा है जाम लगोम जमीन नहीं रहेंगे, जैसे नादी नहीं लाना के पानी जुखता है, मच्रि बेपानी का अडिस हम लोग नहीं रह सकते हैं बें रहें दो ठींग के रध्य वा किळानी कहने के लिए हम लड़ रहे हैं जो अभी तक अधिसूचना तो हजार बाइस तक 11 माए 2020 तक जो उसका अधिसूचना रद करने का थी था तो उशी को हम लोग कूर रूप से रद करने के लिए हां पर बैठे हैं ताकि हम लोग अपना जल जंगल जमीन को हम लोग बचा सकेंगे अपना स्थि हमारा कलेजा चीर के सरकार देखे और हम हमारा जो क्या बोलते हैं जो हमने आवाज उठाई है आवाज सरकार के कानों तक पहुचना चाहिए तो हम अपने आवाज को पहुचाने के लिए यहां तक आये हैं राजभाहन तक तो वही कान तक आवाज पहुचाने के लिए तो ह भी छोड़ेंगे लेके रहेंगे जान देंगे लेकिन जमीन नहीं देंगे फिल्फाइरिंग का जो इकीस में उने 122 तक रखा गया था वह अभी तरह के थी समाप्त नहीं हुआ है इसी के खिलाप में हम राजभरवन में ती देने के लाए हैं कहां से आएं आप नेतरहाट के पास एक टुटवा पानी कितना किलोमीटर है यहां से 172 किलोमीटर है और कितनी जब पैदल मार्च चल करके आए तो आपके कितनी कठिनाईयों का सामना करना पाए है एक तो है कि हम जब अपनी इलाके में से गुजरे तब हम में तो एक तैक कर लिया था कि हम लोग पैदल जाएंगे और ताकि परभावी तिलाके से हम गुजर करके आए हैं गुमला तक तो वहां तक तो हमारे जो परभावी तिलाके के लोग है जो गाओं है उस गाओं ने हमारे लिए पानी की ब्योस्ता से ले करके चनाक से ले करके हमें खाना तक खिलाया लेकिन जैसी हम गुम सब्सक्राइब लेकिन लोगों ने जो प्यार दिखाया उसे जितनी भी परस्थितिया थी जो कर्षदायक थी वो सारा चुप मंतर हो गया किस चीज को लेकर आप धरना पर है एक तो है कि हम 28 साल से सरकार से ये मांग करें कि नितरहाट फिल फारिंग रेंज जो है उसको रद करें लेकिन सरकार ने उस मांग को अभी तक नहीं माना है अब आज विशेश रूप से आने का हमारा उदेश से है कि 1999 में कि करित बिहार के स सुचना जारी हुई थी जिसकी आओधी 2022 तक है 11 माई 2022 तक अभी 11 माई 2022 आने में चंद दिन बाकी हैं हमारे ये मानना है कि सरकार इसके बाद आओधी बिस्तार ना करें साथ ही साथ और नितरहाट फिल फारिंग रेंज को ही सदा के लिए रद करें यहीं हमारी मांग है जो जैसा कि आपने देखा कि काफी संख्या में लोग मौजूद हैं और हमने जिन जिन से बात किया उनका सिर्फ मांग यहीं है कि नेतरहाट फिल्ट फारिंग रेंज को रद करें और कितनी दूर से लोग पैदल चल करके आए हैं और किसी का कहना है कि हमें परिस्थितियों का स कि ने कोई दिक्कत नहीं हुई है और ऐसे ही तमाम खबरों के लिए जुड़े रहें जीन भारत के साथ धन्यवाद अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले